तो दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं मिश्रित भिन्नों के भाग के बारे में, यानी division Of Mixed Fractions के बारे में। यहाँ पर आपको तीन मिश्रित भिन्न दी गई है, जो कि है दो सही एक बटा छः, भाग करना है आपको पाँच सही एक बटा दो और अगेन भाग करना है दो सही एक बटा सात। तो सबसे पहला काम तो हम यहाँ पर ये करेंगे कि जो भी मिश्रित भिन्न दी गई है उन्हें सरल भिन्न में बदलते हैं, यानी कि जो मिक्स्ड फ्रैक्शन है उसे इम्प्रॉपर में चेंज करते हैं, उसके बाद आगे की कार्यवाही की जाएगी। ठीक है, तो पहली भिन्न आप यहाँ पर देखिए जो कि दी है दो सही एक बटा छः, तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है, मतलब कि मिश्रित भिन्न है। चलो इसे हम तोड़ते हैं सरल भिन्न में। कैसे तोड़ेंगे? नीचे वालों का तो गुणा कर लिया जाता है, मतलब छः का दो में गुणा कर लो, छः दूनी बारह और ऊपर वाले में जोड़ दो तो कितना हो गया था, छः दूनी बारह और ऊपर वाले में जोड़ना है तो बारह और एक हो गए तेरह। अब बटे में क्या आएगा, जो कि यहाँ लगा हुआ है छः, तो छः एज it is बटे में आ गया। भाग है तो भाग का चिन्ह लगा दिया। अब ये भी एक मिश्रित भिन्न है, यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इसको भी इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो कैसे करते हैं, नीचे वालों का तो गुणा यानी दो पंजे दस, ऊपर जोड़ना है तो दो पंजे दस और दस और एक हो गए आपके ग्यारह, ग्यारह बटे दो आ गया। ये दो वैसा का वैसा ही जो कि यहाँ पर बटे में था और यहाँ पर भी भाग का चिन्ह है तो भाग का चिन्ह लगा दिया। अब हमें इसे भी तोड़ लेना है सरल भिन्न में, ये मिश्रित भिन्न है ना तो इसको भी सरल भिन्न में तोड़ते हैं। नीचे वालों का गुणा कर लेते हैं, सात तिया इक्कीस, इक्कीस आ गया, ऊपर वाले में जोड़ दो, इक्कीस और एक हो गया बाईस, बटे में क्या आएगा जो कि वहाँ पर सात था वैसा का वैसा ही। अब हमारे पास तीन सरल भिन्न है जिनका हमें भाग करना है, मतलब मिक्स्ड फ्रैक्शन से अब आपने कन्वर्ट कर लिया है इम्प्रॉपर में, तो आपके पास नॉर्मल फ्रैक्शन है यानी कि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है जिनका आपको division करना है। अब आप कैसे करोगे इनका division, तो पहले वाली भिन्न तो एज it is उतार दी जाती है, तेरह बटे छः वैसा का वैसा ही। अब आपको यहाँ पर एक रूल पता होना चाहिए कि भाग का चिन्ह गुणा में कन्वर्ट होता है, तो ये भाग का चिन्ह है इसको हम गुणा में कन्वर्ट कर देते हैं, division को मल्टीप्लाई में चेंज कर दिया। अब हमने इसको मल्टीप्लाई में चेंज किया है तो जो अगला वाला फ्रैक्शन है ना वो रेसिप्रोकल हो जाता है, व्युत्क्रम हो जाता है, मतलब उल्टा हो जाता है। यहाँ पर ग्यारह बटे दो है ना, तो ये भाग के चिन्ह को गुणा में कन्वर्ट किया तो ये उल्टा हो जाएगा, दो ऊपर चला जाएगा और ग्यारह नीचे, तो दो बटे ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह बटे दो था तो उसका व्युत्क्रम हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तो दो ऊपर चला जाएगा और ग्यारह नीचे आ जाएगा। अब फिर से भाग का चिन्ह आ गया तो आपने सीख ही लिया है कि भाग के चिन्ह को हम गुणा में कन्वर्ट करते हैं और आगे जो फ्रैक्शन होती है उसका उल्टा कर देते हैं। बाईस बटे सात है तो उसका उल्टा हो गया सात बटे बाईस। अब आपके पास बहुत ही ज़्यादा सिंपल फॉर्म में ये आ गया है। पहले तो भाग करना था, आपने कन्वर्ट करके उसको बड़ी ही सरल तरीके से गुणा में बना लिया है।
अब आपको क्या करना है, गुणा का रूल ये कहता है कि आमने सामने गुणा कर दो, ऊपर वालों का ऊपर वालों से गुणा कर दो, नीचे वालों का नीचे वालों से गुणा कर दो। लेकिन उससे पहले अगर कोई आपस में ऊपर नीचे या क्रॉस में कट रहे हो तो काट सकते हैं। तो देखते हैं कौन-कौन आपस में divide हो सकता है। लेकिन टू के टेबल में सिक्स और टू दोनों ही आते हैं तो टू के टेबल से इसको काट लेते हैं। आप चाहो तो टू के टेबल से इस ट्वेंटी टू को भी काट सकते हो। तो देखते हैं, पहले तो हम क्या करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब उसके बाद देखेंगे और कोई नंबर है जो आपस में कट रहे हैं, कोई भी क्रॉस में या फिर ऊपर नीचे एक दूसरे के टेबल में नहीं आते। सात के पहाड़े में बाईस भी नहीं आता तो हम इसे भी काटेंगे नहीं, ठीक है। तेरह के पहाड़े में ग्यारह भी नहीं आता और तेरह के पहाड़े में बाईस भी नहीं आता। मतलब कि अब हमारे पास जो भी बचा है हम उसको इधर ले लेंगे। तेरह बटे तीन, तेरह बटे तीन गुणा में एक बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह गुणा में सात बटे बाईस, सात बटे बाईस। अब आपको क्या करना है, कोई भी आपस में ऊपर नीचे या क्रॉस में नहीं कट रहा है तो एक रूल है मल्टीप्लाई का कि सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर दिया जाए। जब कोई divide नहीं हो रहा हो, यानी कोई आपस में क्रॉस में या ऊपर नीचे नहीं कट रहा हो, तो आपको सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देना है, ऊपर वालों का ऊपर वालों के साथ और नीचे वालों का नीचे वालों के साथ, न्यूमिनेटर्स का और डिनोमिनेटर्स का सामने सामने मल्टीप्लाई करना है। तेरह एकम तेरह, तेरह सती इक्यानवे, तो ऊपर वालों का गुणा किया तो ऊपर आ गया इक्यानवे, बटे में तीन का ग्यारह में कर लो, तो तीन का ग्यारह में करोगे तो ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस का बाईस में कर लो, बाईस में गुणा करेंगे तो आ जाएगा सात सौ छब्बीस, तैंतीस और बाईस का गुणा आ जाएगा सात सौ छब्बीस। अब इसके बाद देखिए ये एक ऑड नंबर है और नीचे वाला एक इवन नंबर है, ठीक है, एक विषम संख्या और एक सम संख्या है जो कि आपस में आप विभाजित नहीं हो सकती, divide नहीं हो सकता, तो यही हो जाएगा आपका आंसर। और भी इस तरह के बहुत सारे सिंपल सवाल होते हैं जो कि उम्मीद करता हूं कि आप इस सवाल को देखने के बाद बड़ी आसानी से कर लेंगे। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, प्यार भरा जरूर से एक कमेंट कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों आगे भी मैथमेटिक्स के ऐसे ही बेसिक वीडियोज़ अगर आपको चाहिए तो ज़रूर से हमें कमेंट करके बताइएगा। Thank you so much दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।